आज की वीडियो में हमने कवर किया है HAS के प्रीलिमिनरी टेस्ट का जीएस सेक्शन। तो दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, भारत के मानव विकास सूचकांक के निर्माण में निम्नलिखित कारकों में से किसका उपयोग नहीं किया जाता है? सही उत्तर होगा दोस्तों morbidity, option number C. Question number second है, प्रच्छन्न बेरोजगारी का मतलब है। सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन ए, श्रम की सीमांत उत्पादकता शून्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, human development index does not use which parameter while measuring gender inequality. तो सही उत्तर होगा दोस्तों option number B, health. Question number four है, संकल्प क्या प्रदान करने के लिए लॉन्च किया गया है? सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन डी, युवाओं को बाजार प्रासंगिक प्रशिक्षण प्रदान करने के लिए लॉन्च किया गया है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, भारत में राजकोषीय नीति का सुनहरा नियम है। सही उत्तर होगा दोस्तों केवल सार्वजनिक निवेश के लिए उधार लेना, borrowing only for public investment, option B सही उत्तर होगा। क्वेश्चन नंबर छः है, निम्नलिखित में से कौन प्रबंधन प्रदर्श प्रदर्शन संकेतक का एक उदाहरण है? सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन बी, जनता या कर्मचारियों के शिकायतों की संख्या। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा कॉरपोरेट सामाजिक जिम्मेदारी का आयाम है? सही उत्तर है दोस्तों परोपकारी, ऑप्शन डी। क्वेश्चन नंबर आठ है, एनजीओ को विकास प्रक्रिया में मौजूद समस्याओं पर ध्यान केंद्रित करने और ठीक करने के लिए डैश के रूप में मान्यता प्राप्त है। सही उत्तर होगा दोस्तों मैजिक बुलेट, ऑप्शन सी सही उत्तर है।
क्वेश्चन नाइन है, निम्नलिखित में से कौन सा धारणीय विकास के लिए प्राथमिक लक्ष्य है? सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन बी, कचरे और उत्सर्जन को खत्म करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का इको मार्क लेवल है? ऑप्शन बी, ऑप्शन बी सही उत्तर होगा दोस्तों। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस कारक के कारण प्रजातियों का सामूहिक विनाश नहीं होता है? सही उत्तर है दोस्तों एक्सेसिव रेनफॉल, ऑप्शन सी सही उत्तर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 40 वाट बिजली के बल्ब का उपयोग हर दिन 6 घंटे किया जाता है। 30 दिनों में इसकी खपत करने वाली विद्युत इकाई की संख्या है? तो दोस्तों सही उत्तर होगा, सही उत्तर है दोस्तों 7.2 डी ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर 13 है, एक धीमे न्यूट्रॉन बमबारी के साथ यूरेनियम 235 के परमाणु विखंडन में लगभग ऊर्जा का उत्पादन होता है। सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन सी सही उत्तर होगा दोस्तों। अगला प्रश्न है, दांतों को भरने के लिए इस्तेमाल किए जाने वाला दंत मिश्र धातु है। दोस्तों सही उत्तर होगा ऑप्शन ए चांदी, पारा, टिन, तांबा और जस्ता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ पानी की कठोरता के लिए जिम्मेदार नहीं होता है? सही उत्तर होगा दोस्तों कैल्शियम नाइट्रेट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पौधों के विभिन्न अंग जिसमें ल्यूकोप्लास्ट मौजूद है। सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन ए जड़ें और भूमिगत तना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टेरिडोफाइटा में नहीं होता है। सही उत्तर flower, option D. Next question है, जानवरों के किस समूह में शरीर की गुहा खून से भर जाती है? सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन बी आर्थ्रोपोडा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मांसपेशियों में ऑक्सीजन की कमी से अक्सर खिलाड़ियों में ऐंठन होती है, इसका कारण है ऑप्शन बी पाइरुवेट का लैक्टिक अम्ल में रूपांतरण। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, प्राकृतिक भौगोलिक रूप से हिमाचल प्रदेश में पालमपुर, धर्मशाला, जोगिंदरनगर निम्न में से किस क्षेत्र में आता है? सही उत्तर होगा option D wet sub temperate, option D. Next question है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, सन 1948 में निम्न में से कौन सी रियासत या ठकुराई महासू जिले का भाग नहीं थी? सही उत्तर है दोस्तों option D Ani. Next question है, जाहौर हिमाचल प्रदेश के किस जिले का तिब्बती नाम है? सही उत्तर है option B Mandi. Next question है, हिमाचल प्रदेश की बर्फ से ढकी किस चोटी की बनावट स्विट्जरलैंड की मैटरहॉर्न जैसी है? सही उत्तर है दोस्तों Gepang, option A. Next question है, निम्न में से कौन सा युगल सही नहीं है? सही उत्तर है दोस्तों Swangla Jhanjharara, option D. Question number 25 matching वाला है दोस्तों, इसमें नृत्य दिए गए हैं जिनको उनके रिलेटेड डिस्ट्रिक्ट से मैच करना है। तो इसका सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन बी। आप एक बार वीडियो को पॉज करके मैच कर दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोहड़ी को राज्य त्यौहार घोषित किया गया है और 13 जनवरी 2010 को प्रदेश का प्रथम लोहड़ी त्यौहार किस जगह पर मनाया गया था? सही उत्तर है दोस्तों परागपुर, ऑप्शन बी। दोस्तों परागपुर हिमाचल प्रदेश में हेरिटेज विलेज भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस मंदिर का निर्माण आहुक और मन्युक दो व्यापारियों द्वारा किया गया माना जाता है? सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन ए बैजनाथ मंदिर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस गोम्पा के पुस्तकालय में कंग्यूर और तंग्यूर का सबसे बड़ा संग्रह है? सही उत्तर है दोस्तों Kardang Gompa, option B. Next question है, निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? दोस्तों सही उत्तर होगा ऑप्शन ए अर्की चित्रकला शैली की स्थापना राजा जगत सिंह ने नहीं की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश भाषा कला एवं संस्कृति अकादमी को किस घाटी में 600 वर्ष पुरानी पांडुलिपि प्राप्त हुई है जो आयुर्वेदिक औषधि प्रणाली से संबंधित थी? सही उत्तर है दोस्तों स्पीति वैली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा युग्म सही नहीं है? तो दोस्तों सही उत्तर होगा ऑप्शन ए फतेहपुर किला बंदलाधार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंबा का एक विशेष सिक्का कौन सा है जिसका, जिसके पांच सिक्के का एक आना होता है? सही उत्तर है दोस्तों चकली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा प्रथम व्यक्ति था जिसने चंबा और भरमौर में पुरातत्व अवशेषों का परीक्षण किया था? सही उत्तर है दोस्तों option C general Cunningham. Next question है, पटियार और कनिहारा में पाए गए प्राचीनतम पाषाण अभिलेखों की लिपि क्या है? दोस्तों इसका सही उत्तर होगा option A Brahmi. Next question है, तिब-, तिब्बती अभिनय कला संस्थान द्वारा मैक्लोडगंज में प्रतिवर्ष मनाया जाने वाला गीति नाट्य त्यौहार कौन सा है जो उन्नीस सौ उनसठ से पूर्व ल्हासा की वार्षिक विशेषता थी? ऑप्शन बी सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी घाटी बिना अपवाद किन्नौर जिले की सबसे विषम घाटी है? तो दोस्तों सही उत्तर होगा तिदोंग घाटी। ऑप्शन ए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसे ज्येष्ठांग कनिष्ठांग नाम दिया गया है? सही उत्तर होगा दोस्तों मलाना गांव की खाप पंचायत के उच्च सदन एवं निचले सदन। ऑप्शन सी सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाहौल स्पीति ने प्रति हेक्टेयर आलू उत्पादन में निम्न में से किस देश को दूसरे पायदान पर धकेल दिया है? सही उत्तर है दोस्तों नीदरलैंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सन अठारह सौ सतारह में निम्न में से किस जगह का सर्वप्रथम वर्णन स्कॉटिश अफसर भाइयों की डायरी में मिला है? सही उत्तर है दोस्तों Shimla, option B. Next question है, निम्न में से किस नदी घाटी में चार जिलों के नौ हज़ार दो सौ अट्ठावन गाँव के बारह सौ से अधिक पंचायतों में जलवायु परिवर्तन संवेदनशीलता का आकलन किया जा रहा है? सही उत्तर है दोस्तों Beas, option C. Next question है, परिवहन विभाग हिमाचल प्रदेश ने ड्राइविंग लाइसेंस जारी करने के लिए निम्न में से कौन से वेब आधारित सॉफ्टवेयर लागू किया है? सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन बी सारथी। क्वेश्चन है, सन अठारह सौ बावन में दिल्ली टी एस्टेट की स्थापना करने वाले बॉटनिकल गार्डन के अधीक्षक कौन थे? सही उत्तर होगा दोस्तों doctor Jameson, option B. Next question है, एक गहन अनुसंधान और उस योजना की सफलता के उपरांत हिमाचल प्रदेश का कौन सा जिला पिस्ता उत्पादन में प्रदेश का अग्रणी जिला बनने वाला है? सही उत्तर है दोस्तों option D Kinnaur. Next question है, बहुस्तरीय marketing company easy way with द्वारा स्थापित हिमाचल प्रदेश का प्रथम एमू प्रजनन केंद्र कहाँ स्थित है? सही उत्तर है दोस्तों Gandwal Una, option A. Next question, निम्न में से कौन दो वन्य जीव विशेषज्ञ थे जिनका हिमाचल प्रदेश के सलरोपा में प्रदेश के प्रथम बर्ड रिंगिंग स्टेशन स्थापित करने में प्रमुख योगदान था? तो दोस्तों सही उत्तर होगा ऑप्शन सी फ्रांसिस बुनार और T H Walker. Next question है, शंघाई सहयोग संगठन के आठ अजूबों में निम्नलिखित में से किसे शामिल किया गया है? सही उत्तर है दोस्तों option C Statue of Unity. Next question है, भारत ने किस देश को कामयाब नाम का एक मेड इन इंडिया कश्ती पोत उपहार में दिया है? सही उत्तर है दोस्तों Maldives, option B. Next question है, 27 दिसंबर 2019 को किस भारतीय वायुसेना के विमान का विघटन किया गया था? सही उत्तर है दोस्तों MiG 27, option A. Next question है, 16 जनवरी 2020 को एक ऐतिहासिक समझौते पर हस्ताक्षर करने के बाद अब किस आदिवासी शरणार्थी समुदाय को त्रिपुरा में बसने की अनुमति दी जाएगी? सही उत्तर है दोस्तों option B Bru Reang. Next question है, हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2020 में भारतीय पासपोर्ट की रैंकिंग क्या है? दोस्तों सही उत्तर होगा ऑप्शन डी।
84। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्लोबल टाइगर फोरम का मुख्यालय कहाँ है? दोस्तों 51 का सही उत्तर है ऑप्शन बी न्यू दिल्ली। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, बॉयड किट क्या है जो हाल ही में खबरों में था? तो दोस्तों सही उत्तर होगा ऑप्शन बी सीमाओं का, सीमाओं की डिजिटल निगरानी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की पक्षी 2020 की रिपोर्ट के अनुसार भारत में हाउस स्पैरो की स्थिति क्या है? सही उत्तर है दोस्तों option A stable. Next question है, भारत ने किस देश के साथ अड्डू पर्यटन स्थापित करने के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किया है? सही उत्तर है दोस्तों Maldives, option A. Next question है, ग्लोबल हैप्पीनेस इंडेक्स 2019 में 156 देशों के बीच भारत की रैंक क्या थी? सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन ए 140। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस प्रदेश सरकार ने एक परिवार एक नौकरी योजना शुरू की है? सही उत्तर है दोस्तों Sikkim, option B. Next question है, भारत में किन शहरों को गैर प्राप्ति वाले शहर कहा जाता है? सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन डी, लगातार राष्ट्रीय परिवेश वायु गुणवत्ता मानकों की तुलना में खराब वायु गुणवत्ता दिखा रहे हैं। Option D is the right answer. Next question, Sydney स्थित लोवी संस्थान द्वारा जारी ग्लोबल डिप्लोमेसी इंडेक्स 2019 की सूची में कौन सा देश शीर्ष पर है? सही उत्तर है option D China. Next question है, किस प्रदेश ने मैच फिक्सिंग से संबंधित अपराधों का अपराधीकरण किया है? सही उत्तर है दोस्तों Sri Lanka, option D. Next question है, बड़ा दशैन किस देश में मनाया जाने वाला त्यौहार है? सही उत्तर है दोस्तों Nepal, option B. Next question है, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 2020 का अभियान विषय क्या है? सही उत्तर है दोस्तों D, each for equal.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, the term operation car wash that was making news recently is related to which country? सही उत्तर है दोस्तों option A Brazil. Next question है, संयुक्त राष्ट्र जलवायु शिखर सम्मेलन सी ओ पी ट्वेंटी सिक्स की मेज़बानी कौन सा देश करेगा? सही उत्तर होगा दोस्तों option B UK. Question number sixty four, एक नवीनतम रिपोर्ट में विश्व बैंक ने भारत के प्रयासों और नीतियों की सराहना की है। सही उत्तर है दोस्तों उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद से गरीबी को आधे से कम करना, ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अर्थशास्त्र के लिए नोबेल पुरस्कार 2019 में अभिजीत बनर्जी, एस्तेर डफ्लो और माइकल क्रेमर को सम्मानित किया गया है। सही उत्तर है दोस्तों विकासशील दुनिया में गरीबी से निपटने के लिए प्रभावशाली तरीकों की खोज करना, ऑप्शन ए सही उत्तर है। क्वेश्चन है, पर्यावरण में जारी होने वाले माइक्रोबायोट्स को लेकर बड़ी चिंता क्यों है? सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन ए, इन्हें समुद्री पारिस्थितिक तंत्र के लिए हानिकारक माना गया है, माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which one is the largest exporter of rice in the world in the last five year? सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन बी मेरा प्यारा भारत। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, किस देश की राजधानी का नाम बदलकर नूर सुल्तान, नूर सुल्तान रखा गया है? सही उत्तर है दोस्तों option A Kazakhstan. Next question है दोस्तों, निम्नलिखित में से किसको ब्रेटन वुड्स ट्विंस कहा जाता है? राइट आंसर है आईएमएफ और विश्व व्यापार संगठन, ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1 जनवरी 2019 को किस राज्य को एक अलग उच्च न्यायालय मिला जो भारत का 25वां उच्च न्यायालय है? सही उत्तर है दोस्तों option D Andhra Pradesh. Next question है, निम्नलिखित में से किस राज्य में द्विसदनीय विधानमंडल नहीं है? सही उत्तर है दोस्तों West Bengal, option D.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1959 में भारत में पहली बार किस राज्य ने पंचायती राज को अपनाया? सही उत्तर है दोस्तों option A Rajasthan. Next question है, पंचायती राज व्यवस्था के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा सच है? सही उत्तर है दोस्तों option C, option C. Next question है, निम्नलिखित में से कौन सी एल एम सिंघवी समिति की सिफारिश है? सही उत्तर है दोस्तों option D all of these. Next question है, पहल योजना किससे संबंधित है? सही उत्तर होगा एलपीजी सब्सिडी का प्रत्यक्ष अंतरण, ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के संविधान की किस अनुसूची के तहत खनन के लिए जनजातीय भूमि को निजी दलों को हस्तांतरित करने को शून्य और शून्य घोषित किया जा सकता है? है। सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन बी पांचवी अनुसूची। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्यसभा अपने विचार के लिए भेजे गए वित्त विधेयक को लोकसभा द्वारा अधिकतम अवधि के लिए विलंबित कर सकती है। सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन ए चौदह दिन के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, the constitution eighty sixth amendment act 2002 deals with. सही उत्तर है दोस्तों option A right to education a fundamental right for children children in the range of 6 to 14 years. Option A is the right answer. Question number 79 है, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग एक सांविधिक निकाय है। ऑप्शन सी सही उत्तर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस केंद्रीय मंत्रालय ने सार्वजनिक सेवा के प्रभावी वितरण के लिए एक नया वेब पोर्टल सेंटेस्ट लॉन्च किया है? सही उत्तर है ऑप्शन सी श्रम और रोजगार मंत्रालय। क्वेश्चन नंबर 81, 25 दिसंबर 2019 को केंद्र सरकार द्वारा शुरू किए गए सुशासन सूचकांक में कौन सा राज्य शीर्ष पर है?
सही उत्तर होगा दोस्तों option A Tamil Nadu. Next question है, निम्नलिखित में से कौन आर्य समाजी नहीं था? सही उत्तर होगा दोस्तों option B Baba Ramchandra. Next question है, निम्नलिखित में से कौन सा संगठन सबसे बाद में स्थापित हुआ? सही उत्तर होगा दोस्तों आरएसएस, राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ, 1925 में स्थापित हुआ था। अगला प्रश्न है, वर्नाकुलर प्रेस अधिनियम किस वर्ष में पारित हुआ? सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन ए 1878। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाबना विद्रोह निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में हुआ था? सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन सी बंगाल। अगला प्रश्न है, चैम्बर ऑफ प्रिंसेस का सर्वप्रथम अधिवेशन किस वर्ष में आयोजित हुआ? सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन सी 1921। अगला प्रश्न है, 1880 में अकाल नीति पर नियुक्त आयोग की अध्यक्षता किसने की? सही उत्तर होगा दोस्तों option B Richard Strachey. Next question है, 1927 में ब्रसेल्स में हुए कांग्रेस ऑफ ऑप्रेस्ड नेशनलिटीज में निम्नलिखित में से कौन उपस्थित था? सही उत्तर होगा दोस्तों option D Jawaharlal Nehru. Next question है, उल गुलान क्या था? राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन ए एक मुंडा विद्रोह। क्वेश्चन नंबर 19, निम्नलिखित संस्थानों में से कौन सी संस्था सबसे बाद में स्थापित हुई? सही उत्तर है दोस्तों option B Madras Mahajan Sabha. Next question है, ब्रिटिश प्रधानमंत्री ने ब्रिटिश संसद में कब यह घोषणा की कि जून 1948 तक उत्तरदायी भारतीयों के हाथों में सत्ता का हस्तांतरण कर दिया जाएगा? राइट आंसर है ऑप्शन बी फरवरी 20, 1947। नेक्स्ट क्वेश्चन, युवाओं को क्रांतिकारी राष्ट्रवाद की ओर आकर्षित करने के लिए सचिंद्रनाथ सान्याल ने निम्नलिखित में से कौन सी रचना लिखी थी? सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन डी बंदी जीवन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा भारत में मिट्टी का प्रकार नहीं है? सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी कोइस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जलंधर दोआब का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन डी व्यास और सतलुज के बीच का क्षेत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन पूर्वी घाट की सबसे ऊंची चोटी है? राइट आंसर है Armakonda, option B. Next question है, खेतड़ी में समृद्ध जमा है? ऑप्शन नंबर सी कॉपर सही उत्तर होगा। Question number 97, 49th parallel is associated with. सही उत्तर है दोस्तों कनाडा और USA, option B. Next question है, Lena river of Russia empties in. सही उत्तर होगा दोस्तों Laptev Sagar, option A. Next question है, बंजर जलप्रपात ऑस्ट्रेलिया के किस संरचनात्मक विभाजन से जुड़े हैं? सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन ए पूर्वी हाईलैंड्स। लास्ट क्वेश्चन है, Winnipeg in Canada is famous for. सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन ए फर ट्रैपिंग। दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.